नमस्कार Aries, Aries यानि मेशरासी में सुरेश को TRIPAL S in detail से तो आज हम Aries यानि मेशरासी की जनल लफ लेडिंग करेंगे जनल है तो रेजोनेट हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती जिस पर जितनी रेजोनेट होती है प्लीज आप accept कर सकते हैं sun sign, moon sign दोनों से देखी जा सकती है और अगर आप personal adding चाते हैं तो निचे description box में details दी गई है वहाँ जाकर check कर सकते हैं कोई confusion, कोई doubt है तो whatsapp message के जरीए clear कर सकते हैं तो इसमें सबसे पहले हम देखेंगे Aries के Aries और Aries के जो partner है उनकी एक दूसरे के परती current feelings क्या है वो एक दूसरे के लिए क्या मैसूस करते हैं फिर देखेंगे वो एक दूसरे से क्या चाहते हैं और इस situation का जो है outcome क्या रहेगा और guidance क्या रहेगी तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं कि जो Aries के partner है उनकी Aries को लेकर feelings क्या है वो उनके बारे में क्या मैसूस करते हैं क्या सोचते हैं nine of swords तो Aries आपको लग रहा है कि आपके partner से जब से आपका रिस्ता बना है तो कोई नो कोई आपके partner ने आपको दुख जिस पर आपने सबसे ज़्यादा बरोसा किया था believe किया था उन्होंने आपको दुखा दिया है उनकी वज़े से आप anxiety में है stress में है प्रेशानी दुविदा में है रातों के निधाराम हो चुकी है आप सो नहीं पा रहे है तो उस चीज़ को लेकर आप काफी confused है काफी दुखी है या फिर ये भी हो सकता है कि जो आपके person है वो इस चीज़ को लेकर काफी दुखी है परेशान है उनको लग रहा है कि इस रिस्ते में काफी परेशानी काफी दुख दुखी दाए रही है और जिस वज़े से आप अच्छे से उठ नहीं पा रहे है और इसका solution डूनने के बारे में सोच रहे है इसको clarify करते हैं क्योंकि एक card के कई meaning होते हैं तो देख लेते हैं कि जो Aries के Aries है वो इस रिस्ते को लेकर मतलब Aries के जो परसन है Aries को लेकर दुखी क्यों है उनको क्यों लग रहा है कि Aries ने उनको दोखा दिया है उनसे सलक कापट किया है जिस पर बरोसा किया था या फिर वो अपने परसन के बारे में ऐसा क्यों सोच रही है clarify करते है 7 of cups 3 of pentacles and 10 of phones तो Aries जो आपके परसन है वो इस रिस्ते को लेकर काफी प्रेशान है दुवीदा में है confused है वो महसूस कर रही है हाला के उनको और भी उनके पास option है और भी option है के वो कहीं और भी मतलब रिस्ता हो सकता कि उनके कई जगे से और भी रिस्ते आ रहे हो लेकिन वो दुखी है प्रेशानी में है कि उन्हें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए क्योंकि वो इस चीज को लेकर दुखी है कि आपने उनको दोका दिया है लेकिन वो इस रिस्ते को फिर भी इतना सब कुछ होने के बाद भी वो रुक कर ठैर कर सोच विचार करके जो ये रिस्ता है इसको वो एक जो बार्डन जो बोज उनको लग रहा था इस रिस्ते को एक दिशा एक मोड और देने की कोशिश कर रहे हैं इसमें वो अपनी टीम अनर्जी टीम एफर्ट लगाना चाह रहे हैं उनको लग रहा कि जितनी वो मेहनत करेंगे जितना टीम एफर्ट लगाएंगे अनर्जी डालेंगे या फिर किसी की मदद से इस काम को करेंगे तो इस कन्फूजन से इस दुविदा से इस परेशानी से व वो इसका हल डूनने के बारे में सोच रहे हैं या फिर आप ये भी महसुस कर रहे हैं हो सकता है कि ये महसुस कर रहे हो कि एरिज को इन चीजों को हल डूनना चाहिए बजाए कि इस रिस्ते को बोज मानने के इस रिस्ते को बर्डन मानने के वो रुख का ठायर का सोच विचार करके अगर इसका हाल डूढेंगे तो यह जो इस रिस्ते का सोलिशन मिल जाएगा और फिर से रिस्ता एक हो जाएगा तो देख लेते हैं कि जो एरीज है वो अपने पार्टनर को लेकर क्या फिल कर रहे हैं उनको क्या लगता कि क्या करना चाहिए तो वो भी इस जो यह रिस्ता बर्डन बोज लग रहा है एरीज के परसन को तो वो महसुस इस रिस्ते से निजात पाना जा रहे है इस burden से निजारत पाना जा रहे है कि जो इस रिस्ते में जो burden है जो बोज है जो प्रेशानिया है जो responsibility जो जिम्मेदारियां जो उठा नहीं पा रहे है और उनको लग रहा है कि जब से ये रिस्ता बना है जब से वो बोज हिल हो गए है यानि कि इस रिस्ते को उठाने के काबिल नहीं रहे है तो वो इन इन चीजों से बहाराना जा रहे है इन responsibility से जिम्मेदारियों से बहाराना जा रहे है या फिर ये सोच रहे है कि उनके partner को इस रिस्ते को बोज नहीं समझना चाहिए और इसमें अगर वो energy effort लगाएंगे तो इस दुविधा से वो बहारा सकते है clarify करके देखते हैं और इसमें role reverse हो सकते है देख लेते हैं कि actually वो चाहा क्या रहे है वो क्या मैसुस कर रहे हैं इस रिस्ते को लेकर तो Aries में हैसुस कर रहे हैं कि इस रिस्ते को वो burden ना माने बोज ना माने अगर वो प्रिवार के साथ family के साथ या one by one करके इस रिस्ते को एक दुसरे के साथ share करेंगे इस responsibilities को जिम्मेदारियों को बाटेंगे और इसमें clarity लेकर आएंगे इस रिस्ते में clear cut communication करेंगे चाहे Aries को दुखो या उनके partner को दुखो किसी को भी दुखो लेकिन इसमें अगर clarity आएगी तो clear cut communication होगा खुल कर बातें होंगी और सही समय आने का सही वक्त आने का अगर wait किया जाएगा इंतजार किया जाएगा तो ये रिस्ता आगे बढ़ सकता है तो वो जो Aries है वो महसूस कर रहे है कि बजाए कि इस रिस्ते को बोज मानने के इस responsibilities को share करना चाहिए बाटना चाहिए और एक दुसरे से माफी मांगते वे जिसने जो भी गलतियां की है तो उनके इस रिस्ते के लिए manifest कर रहे हैं कि फिर सही रिस्ता एक हो और वो सही समय सही वक्त आने का wait कर रहे हैं इंतजार कर रहे हैं कि कब एक दुसरे से माफी मांगेंगे कब चीजह सही होंगी और कब ये रिस्ता fruitful होगा, काम्याब होगा पहले जैसा होगा तो उनकी दिली तमन्ना है कि वो एक दूसरे से माफी मांग ले और सही समय आने का सही वक्त आने का वेट करें पिंचजार करें इस रिस्ते को वो बोज ना माने अपने इस रिस्ते को एक पैसन एट नजरिये से देखें मतलब इस तरह से देखें कि अगर वो एक दूसरे से माफी मांग कर इस रिस्ते में आगे वर्क आउट करेंगे तो ये रिस्ता खुशियों में तबदिल हो सकता है fruitful हो सकता है तेख लेते हैं कि जो वो एक दूसरे से चाहते क्या है एरिज के परसन है कि उन्हें क्या करना चाहिए दास्टा जो Aries के परसन है तो वह हैं हैं सबसे पहले उन्हें अगर इस रिस्ते को मजबूत बनाना है स्ट्रोंग बनाना तो उन्हें spiritual growth करने चाहिए कि अगर वह spiritual growth करेंगे healing करेंगे meditation करेंगे समय को समय देंगे वक्त देंगे और तब इस रिस्ते में एक beginning एक शुरुआत करेंगे तो यह रिस्ता golden star हो सकता है खुशियों में तब दिल हो सकता है क्योंकि यह रिस्ता जो काफी है negative phase से होकर गुजरा है तो इसलिए वो चाहते हैं कि सबसे पह के charming force के देख लेते हैं इसको clarify करके nine of pentacles nine of pentacles, four of swords and page of pentacles तो जो Aries के person है वो महसूस कर रही है कि उन्हें इस रिस्ते में एक break लेना चाहिए थोड़ा सा अगर क्योंकि यह रिस्ता जो है काफी responsibility से काभी मलब negativity से गुजरा है काफी परेशानिया रही है काफी anxiety stress रहा है उनको लग रहा कि इसमें दोखा मिला है तो सबसे पहले उन्हें इसमें आराम करना चाहिए यूनिवर्स पर बरोसा करते वे वो थोड़ा सा अपने को समय दे वक्त दे और यूनिवर्स पर बरोसा लगाए अपने आपको रिलैक्स करें जब उनको और वो खुद पर काम करें अपने पैरों पर अपनी जिम्मेदारियों को समझते वे कि अपना जोब अपना बिजनस अपना करियर अपना पैसा अपनी मनी अपना फ्रीडम और आजादी के साथ अगर वो अपने जिम्मेदारियों को समझेंगे अपने पैरों पर खड़े होंगे, self-dependent होंगे तो ये रिस्ता काफी अच्छा जा सकता है इस रिस्ते में अपने आप ही खुशियां आ सकती है तभी इस रिस्ते में एक beginning एक शुरुबात करने चाहिए जो वो self-dependent हो तो पहले पैसे के लिए शायद हो सकता है कि पैसे को लेकर इस रिस्ते में प्रोब्लम आई हो क्योंकि ये pentacles के card आया है दो-दो तो तभी वो चाह रही है कि पहले वो अपने आपको अराम दे, relax करें जब उनको लगे कि वो उठने के लाइक हो गई है, ठीक हो गई है जो उनको दूइदा हो रही थी जो उनकी भावनाओं के साथ खेला गया था तो वो हर्टिड थे उनको हर्ट से रिलेटिड प्रोब्लम हो गई थी वो उठ नहीं पा रहे थे, चल नहीं पा रहे थे जब लगे उनको ठीक हो गई है तो वो अपने self-dependent बने अपने जिम्मेदारी को समझें अपने पैरों पर खड़ेंगा और थोड़ा सा समय को समय दें और हील करें अपने आपको मजबूत बनाए, strong बनाए तब ही वो इस रिस्ते में एक beginning एक शिरुवात करें अगर वो एक चोटी सी beginning एक शिरुवात कर देते हैं तो समय लगेगा, वक्त लगेगा लेकिन धीरे-धीरे करके रिस्ता stability की तरफ जरूर जाएगा ये energy जो है नई हो सकती है या फिर age difference हो सकता है जो age difference है और जो age difference हो सकता है ये energy जो है immature energy हो सकती है age difference काफी दिखाई दी रखा है लेकिन अगर इसमें उनके साथ मिलकर एक beginning एक शुरुवात करेंगे तो धीरे-धीरे करके जो energy है ये भी mature होगी और धीरे-धीरे करके चीजें सही होने शुरू हो जाएगे रिस्ता अच्छे से बनना शुरू हो जाएगा तो ऐसा वो अपने partner से चाहते है यनि के Aries से चाहते है अब देख लेते हैं के Aries क्या चाहते है Aries इस रिस्ते को लेकर अपने partner से क्या चाहते है death तो चीजों को transform करने के बारे में सोच रहे हैं वो चाहते हैं कि जो चाहे वो रिष्टे नाते हो सकते हैं, जो बिजनस करियर हो सकता है, ओवर थिंकिंग हो सकता है, ओवर कंट्रोल हो सकता है, कोई घर का मेंबर पड़ोसी हो सकता है, कोई भी हो सकता है, तो अगर इस रिष्टे को आगे बढ़ाना है, तो इस negativity को खतम करना पड़ेगा उन चीजों को ट्रांसफोर्म करना पड़ेगा जो इस रिस्ते को खराब कर रहे हैं बरबाद कर रहे हैं अगर वो इन चीजों को नहीं बदलेंगे ट्रांसफोर्म नहीं करेंगे तो रिस्ता जो रिस्ता है उसमें खुशिया नहीं आ सकती अगर वो इस रिस्ते म इसको clarify करके, कि actually वो चाहते क्या है, ये death का card क्यों आया है, पले ही इन चीजों को बदलने में उन्हें दुख तकलिफ होता है, अपने member को छोड़ने में अपने घर के इनसान से लड़ाय जगड़ा करने में, लेकिन येकिन मानिये, अगर उन चीजों को छोड़ दिया जाता ह समय के साथ, वक्त के साथ, वही चीजें उन्हें खुशियां देंगी, ट्रांस्फोर्म करते हैं, justice, five of pentacles and five of swords, तो अगर वो उन चीजों को ट्रांस्फोर्म करते हैं, उन चीजों को बदलते हैं, जिनसे रिस्ते में दरार आ रही है, रुकावटे आ रही हैं, तो उन्हें इस रिस्ते में justice मिलेगा, क्यों अभी इस रिस्ते में जो mind game चल रही है, manupleashen चल रही है, तो उस वज़े से उनकी ego heart हो रही है, रही है, आन्याय चाहते हैं, न्याय परिया बनना चाहते हैं, हो सकता है कि जो भी बंदा है, आरिस के जो भी person है, हो सकता है कि उनको न्याय बहुत पिरिया है वो मतलब जो भी काम करते हैं उसमें उन्हें नयाय चाहिए होता है उनको जूट अच्छा नहीं लगता तो वो महसुस कर रहे है कि जब तक उनकी इस रिस्ते में माइंड के मैनुपलेशन चल रही है उनकी इगो हर्ट हो रही है तब तक उन्हें जो भी इस रिस्ते में रुकाउटे जो इन एंड आउट की स्थिति बनी होई है पॉजिशन बनी होई है ये रिस्ता आगे बढ़ नहीं पा रहा है तो वो थोड़ा सा एक दूसरे पर बिलीव करें भरोसा करें टरस्ट इस जो इस रिस्ते में आ रहे हैं जिसकी वज़ए से रिस्ता हो रहा है तो वो इतना यकिन जुरूर करें कि रिस्ता फिर से बन सके और इस रिस्ते में उन्हें जस्टिस मिल सके नहीं मिल सके या फिर ये दूसरे तरफ ये भी हो सकता है क्योंकि ये रिस्ता काफी बरबादी की तरफ है इन एंड आउट की पोजिशन इस रिस्ते में है इसमें believe नहीं बना पा रहे हैं, वरोसा नहीं बना पा रहे हैं, चीजे change हो रही हैं, बदल हो रही है, overthinking, over control हो रहा है हो सकता है कि कोई तीसरा person इस रिष्टे में involved है या वो खुद negative है, खुद वो third party में है तो इस वज़े से ये भी हो सकता है कि जो Aries है, इन चीजों को खतम करते हुए, इस रिष्टे को खतम करते हुए, वो आगे बढ़ना चाहते हैं ताकि उन्हें नयाएं मिले इस रिष्टे में, इस negativity से उन्हें मुक्ति मिले, इस परेशानी से इस दुविदा से वो बाहर निक रिष्टे की तरफ बढ़ें या लाइफ में नई शुरुवात करें और कुछ के सिज में वो वेट करेंगे, इंतजार करेंगे के चीजें कब सही होंगी, जो ये ट्रस्ट इशू है, एक दुसरे पर जो बरोसा नहीं किया जा रहा है, कब चीजें सही होंगी और कब ये रि कुछिश करेंगे, तो देखते हैं इस रिस्ते का आउटकम क्या रहेगा, इस रिस्ते का आउटकम क्या रहने वाला है, इसका जो आउटकम है वो बता रहा है कि फिल हाल के लिए कोई एक जनम मैं मैंसुस कर रहा है, कि जब तक इस रिस्ते से लेट गो नहीं किया जाएगा, अलवीदा नहीं किया जाएगा, तो इस रिस्ते में पनोती बाधाएं दिकते आती रहेंगी, तो वो कोई एक जनम मैंसुस कर रहा है कि फिल हाल के लिए वो इस रिस्ते से बाहर निकल जाते हैं उन्हें अलविदा कर देते हैं और नए रस्ते की तरफ आगे बढ़ते हैं क्योंकि अगर वो इस रिष्टे में रहेंगे तो चीजें खराब हो सकती हैं तो बादाएं फिरेशने अधिकतें लगातार आती रहेंगी कि अभी फिल्खाल के लिए वो नहीं चाहते के वो इस रिष्टे में वापस आएं तो जब तक चीजें सही नहीं हो जाती टाइम सही नहीं होता situation सही नहीं होती तब तक वो इस रिष्टे से अलविदा करके नए रस्ते की तरफ बढ़ना चाहते हैं मतलब और कामों की तरफ या और चीजों की तरफ आगे बढ़ने के बारे में सोच रहे हैं इसको clarify करते हैं Queen of Cups The Empress And The Lovers तो वो इस रिस्ते से इसका जो outcome है वो बता रहा है कि अगर वो फिल हल के लिए इस situation से बाहर निकल जाएंगे इस रिस्ते से अलवीदा करेंगे let go करेंगे तो इस रिस्ते में जो भी addiction है प्यार दोनों तरफ से emotions है दोनों तरफ से प्यार है attraction है लेकिन उसके साथ साथ इसमें addiction भी है तो वो मैसुस कर रहे हैं कि जब तक इसमें चीजें सही नहीं हो जाती एक दुसरे से बिलीव नहीं किया जाता बरोसा नहीं बन जाता और इसमें decision नहीं लिया जाता तो तब तक इसमें जो सही समय आएगा सही वक्त आएगा तो इस रिस्ते से निकलते वे वो आपने आपको strong बनाने के लिए मजबूत बनाने के लिए self healing करेंगे self love करेंगे self care करेंगे इस रिस्ते को मजबूत बनाने के लिए वो इस रिस्ते को practical बनाना जाते हैं, खुशियां चाहते हैं इस रिष्टे में, तो इसलिए वो चाह रहे हैं कि इस रिष्टे को अभी समय देते हैं, वक्त देते हैं, जब तक situation सही नहीं हो जाती, ठीक नहीं हो जाती, चीजें आगे नहीं बढ़ती तब तक वो इससे अल्विदा कर देते हैं, बाहर निकल जाते हैं या फिर उन चीजों को बाहर निकाल दिया जाए जो इस रिस्ते में जिनकी वज़ाई से ओवर थिंकिंग हो रही है ओवर कंट्रोल हो रहा है ओवर स्ट्रेस इस रिस्ते में आ रहा है तो उन चीजों को वो अलविदा करना चाह रही है जो इस रिस्ते म वो उनको decision लें उन चीजों का आमने सामने बैठ कर clarity लेकर आए clear cut communication करें ताकि इस रिस्ते में abundance आसके, खुशियां आ सके, gorgeous बन सके रिस्ता और powerful बन सके, fruitful हो सके, name और fame इस रिस्ते में आ सके तो इसका outcome ये भी हो सकता है और तो वो चाहते हैं कि उन चीजों को let go किया जाए, उन लोगों को जो इस रिस्ते में बादाएं दे रहे हैं और तभी इस रिस्ते में खुशी आएंगी, तभी इस रिस्ते में प्यार और मौपत होगा और जो addiction है वो खड़ा होगी इसकी guidance देख लेते हैं यूनिवर्सजी क्या जाते हैं sorry guys काफी लंबी वीडियो होगे, फड़ा पड़ से देख लेते हैं इसका तो यूनिवर्सी गाइड करना चाह रहे है कि सबसे पहले क्योंकि इस रिस्ते में कोई solution जब तक हल नहीं निकल जाता solution नहीं निकल जाता, जब तक रातों की नीध हरामा हो रही है आप spiritual growth करें, healing करें, meditation करें, prayer करें, उनिवर्स में आस्ता लगाएं और चूप रहें, मौन रहें, शांती से रहें और अपने आपको heal करें क्योंकि अगर रिस्ते को मजबूत बनाना है, इस रिस्ते को strong बनाना है तो self dependent बना पड़ेगा, self feeling, self love, self caring करनी पड़ेगी तो सबसे पहले आप रिस्ते को आगे बढ़ाने से पहले, जब तक इसका solution हल नहीं निकल जाता तब तक आप अपने आपको heal करें, meditation करें, prayer करें और तभी इस रिस्ते में खुशी आएंगी, तभी ये रिस्ता आगे बढ़ेगा, तभी ये रिस्ता stable होगा जब आप अपने आपको समय देंगे, वक्त देंगे, और self-healing, self-caring, self-love करेंगे खुद को भी प्यार करेंगे, खुद के बारे में भी सोचेंगे, तो तभी इस रिस्ते में मजबूती आएगी अभी आप इस रिस्ते की तरफ आगे ना बढ़े, पहले अपने आपको मजबूत बनाएं, strong बनाएं, और चुप रहें, मौन रहें, जब तक चीज़ें सही नहीं हो जाती, इस anxiety, stress से बाहर निकलने का हाल डूड़े, तो तभी ठीक होगा रिस्ता, आज के लिए बस इतना ह पर एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे, अगर वीडियो सही लगती हैं, अच्छी लगती हैं, तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करना ना भूले, क्योंकि इससे मौटिवेशन मिलता है, हेल्प मिलती है वीडियो बनाने में अच्छा लगता है, तो फिर नई वीडियो के साथ मिलेंगे, नमास्टे, थेंक्यू सो मुच,